सत्यू नमस्कार, आजे कुछ महत्पूर निड़े था जिस पर आपसे बात करना जरूरी था और इसलिए अच्छानक मेरा आना हुआ मैंने सुचा कि आपसे इस पर बात भी हो जाएगी और काफी समय बात समबाद भी हो जाएगा आज एक बहुत खास निड़े है उरे सिच्छा कमचारी जगत के लिए साइस सबने पढ़ा भी होगा, देखा भी होगा, हो सकता है उस पर बहुत धंग से समझा भी होगा आपने आज इलावाद हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया है एक फैंसला हुआ है जो कमचारी सिच्छक जगत के लिए एक महत्पुन रहे है एक गाइड लाइन है, एक नई दिसा ताइं करने वाला है होगा कि ज़्यदा ज़्यदा लोग जुणे, सब्क्राइब करें और सेयर करें क्योंकि यही एक माध्यम है जिससे हम अपनी बात, आप हमारी बात, हम अपनी बात आप से कह सकते हैं सोशल मीडिया का प्लेट फार्म है, तो अगर हम इस पर भी सकृता से नहीं दोगेंगे, अपनी बात हम नहीं पहुचा पाएंगे तो भी दूसा कोई माध्यम नहीं है, न विज्यापन हमारे पास का रास्ता होता है, न टीवी चेनलों पर कोई आपके मुद्दो की बात होती है तो सबसे बड़ा अफेक्ट है सोचल मीडिया, और इसको मैं चाहूंगा कि सभी साथियों से, कि अधिक सदिक को आप सेर करें, सब्क्राइब करें, और लोगों तो पहुचा हैं, क्योंकि इस समय कोई व्यक्ति, कोई संस्था, कोई संगठन, ये दिया आपके हक की आवाज उठा रहा है, तो उसको संबल देने का काम आप सब का भी है, आप सब का धायित बनता है, और तभी वो आपके बल से वो आवाज, वो मुखरता और आती है, तो घर बैठे जो काम कर सकते हैं, उसमें कंजूसी किस बात के लिए, तो बहुत सारे साथी जुड़ चुके मैं ब बहुत बहुत सुक्रियादा करता हूं, आज उन्हों बहुत अश्टपस्ट बाते कहीं हैं, बहुत तार्किक बाते कहीं हैं, और यह जरूर है कि हाई कोड के निन्यों को भी आज की दोर की सरकारें नहीं समझ पाती हैं, या नहीं की बात को सुनती हैं, या नहीं करना चाह की है आम लग कानपुर नगन किम का है कमचारी быть चाया कमचारी है उन्होंने अपनी बात को रखा हाई कोड़ के सामने और हाई कोड़ ने जो डिसीजन दिया है उसमें त्थीन लाइने जो महातुरे उसको मैं आप से कहना चाहता हूँ हाई कोड़िक है परिलाब देना सरकार क यह कर्मचारियों का बिधिक अधिकार है यह एलावाद हाई कोट ने कर्मचारियों के पच्छ में यह बात लिखी है उस डिसीजन में यह बात हाईलाइटेट की गई है और मैं तो चाहता हूं कि उस डिसीजन को सब लोग ज़रूर पढ़ें उसमें क्या-क्या टिपड़ी की गई है शेवा निविती परिलाब देना सरकार का बरदान आसिरबाद या कृपा नहीं है या कर्मचारियों का बिधिक अधिकार है पिंसन शेवा निवित के बाद मिलने माले लाब दूसरी जगह है टिपड़ियो सरकार ने किया कमचारियों को पिंसन देना उसकी सेवा लंबी सेवा का पुरसकार ही नहीं है बलकि या सरकार का दाई तो है यह दाई तो है यह हाई कोट कह रहा है तो क्या बरतवान सरकार जो चल लए है क्या हाई कोट को भी नहीं सुनती है यह सुनना नहीं चाहती है इसी तरह से बहुत सारी टिपड़ियां हाई पोर्ट ने आज महतपूर महतपूर की है जिसको हमको आपको जानना समझना बहुत जरूरी है और पेंसन आंदोलन की दिशा में एक बड़ी बात है पेंसन इनाम की प्रकिति में नहीं है बलकि बाद्धिकारी दाईत्व है फिर सो सुनें पेंसन इनाम की प्रकिति में नहीं है बलकि बाद्धिकारी दाईत्व है सरकार का सेवा से निस्कासन बर्खास्ति पिंसन सुक्रती होने के बाद भी उसका जारी रहना ये महत्पूर्ण है ऐसे तमाम टिपड़ियां हाई कोट ने आज की है और कई महत्पूर्ण बाते उसमें मुहनों रखा है अगर आप इस डिसीजन को पढ़ेंगे तो आपको भी समझ में आयेगा कि हम सब के जो लड़ाई है वो इनलीगल नहीं है असंबैधानिक नहीं है बलकि सम्विधान सम्म बात है समिधान पदन्त है यह हाई कोट अपनी तमाम महत्पूर्ण पड़ियों में कई बार भी पिछले कहा है और फिर आज कल उन्होंने बात कही है अब इस थोड़ा सा हाई कोट के इनलों को लागू करना सरकार का काम है समंधित विभाग का काम है लेकिन तमाम फैंसले रखे हुए हैं जो तो सरकार के पच्छ में आ जाते हैं वो तो सरकार तुरंट उसको लागू कर देती है लेकिन जो कमचारियों के पच्छ में होते हैं उसको लागू करने में बहुत दिक्कत होती है बड़ी परसानी होती है और ये हम सब के लिए एक रोशनी का इक्दिश करिएगा पढ़िएगा आप पढ़ करके आप इस आंदोलन को प्रेंशन आंदोलन को समझेंगे कि हम कितनी महत्पूर्ण हम सब और कितनी बैधानिक लड़ाई लड़ रहे हैं और उन्होंने इतना ही नहीं किया मैं तो न्यामूर्थी साहब को बहुत बश्ण सुक्रिया करना चाहता हूं कोड ने के आर सुन्दरम बनाम तमिल राज बनाम अन्न और उसके पहले सुप्रेम कोड से में संबंदित इस विशय के संबंदित जों कही गई बाते हैं उन सब को उधरण दिया इन केशों को भी उन्यों उधित किया कि यहाँ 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 भी इन हाई कोड के पर या सुप्रीम कोड के इन वादों में ये बात आई है कोई पहली बार नहीं कह रहे हैं और अश्पर्च से मानना है कि पिंसन हमारा समधानिक हक है और हम लोग सही आंदोलन सही लडाई लड़ रहे हैं सही दिशा में लड़ रहे हैं और सही दिशा में अगर हम सब लाम बंद होंगे तो हमारे पच्छ में ये डिसीजन आज नहीं कल आएगा आज हाई कोड बोला है सुप्रेम कोड कई बार बोला सुप्रेम कोड आगे भी बोलेगा फिर एक दोर ऐसा भी आएगा जब इनको मानना ही पड़े और मैं बड़ी जिम्मेदारी साथ कहना चाहता हूँ कि ये सरकार मानी हाई कोड की बात को सुने उनके जो फैंसले हैं उनको माने उसको लागू कराए कहा जाता है कि डबल इंजन की सरकार है वागत है लेकिन उसमें उस डबल इंजन में उजो बोगी है उनका देखने वाला कौन होगा और पूरा डबल इंजन वही सिचक कमचारी चलाता है अब चुनाओ है चुनाओ मादाता बनवाने से लेकर के परसियां पहुचाने से लेकर के चुनाव कराने से लेकर कि मत करना कराने तक का सारा दाई तो इसी वर्ग पर है जिसके खिलाब हैं आप इसी वर्ग का है और यही कराए आप कल्पना करें आप जिसको बोर्ड देते हो वो OPS पाएगा जो बोर्ड देता है वो NPS पाएगा समझ में आ रही ये बात निश्चितु से बुद्धी जी भी हैं तो समझ रहे होंगे दो-तीन खरी-खरी वातें कहना चाहता हूं हमारी बोट से उनको पिंसन और जब मौका हो अपने बोट से अपनी पिंसन तो क्यों हम फैसले से पीछे रहें क्यों हम फैसले से पीछे रहें जिन लोगों को मैं आज फिर कहना चाहता हूं जिनको विचारधार और पाल्टी से बहुत महबबत है उनको देखें जिन उनको पाल्टियों ने बहुत कुछ दिया और चुनाओ के अंग पर टिकट नहीं मिल लहा है तो पाला बदल रहें इसका मतलब बुधिमान कौँ जादा हुआ जो अपना हिद समझ रहा है या अपना अहिद के बाद भी डटा है अब कलपना कर इस बात को कि आप बुधिजी भी हैं लेकिन नुक्सान के बाद भी डटे हैं वहां फायदे के बाद भी फरार हो रहें लोग हम कब जागेंगे और वोट फारोपियस की ताकत को आप समझें देखिए यह हमारा राइट है हम अपना बुधि किस भी सेपर किसको देना चाहते हैं यह मेरा अपना निड़य है यह हमारा आपका अपना निड़य है मैं इसको कई बार कह चुका हूँ एक बिरोजगार हो सकता रोजगार के लिए बूट करें एक किसान हो सकता खाद और पानी के लिए बूट करें एक महिला अपनी सुरच्छा के लिए बूट करें तो एक कमचारी अपने बुढ़ापे के सुरच्छा के लिए क्यों नहीं बोड कर सकता है। और आप याद रखिएगा मेरी बात, बुरी जरूर लगेगा। अगर हम अपने मुद्दे के साथ नहीं खड़े हैं, तो आप किसी से कलपना कैसे कर सकते हैं कि आपके मुद्दे साथ उखड़ा हूँ। हम अपने मुद्दे पर अपना बोर्ड दे नहीं सकते हैं, तो सरकारों की अलोचना और दिखावापन किस काम का है। हम सरकार बहुत अलोचना करें। बहुत अलोचना करें, क्या फाइदा है, कोई फाइदा है, कुछ नहीं, क्यों, जब आप अपने मुद्दे पे अपने साथ नहीं खड़े हो, तो सरकार क्यों खड़ी होगी, और मैं अपनी मित्रों से भी कहना चाहता हूं, कि ये कोट फार OPS का वियां, इनम OPS, सहोगी संठ उन गौरत चलाया जारा, उसको पढ़ाईए, और मैं सभी साथ निवेदन करता हूं, आप अपने को कम जोर नमाने, आपकी सक्ती बहुत बढ़ी है, बस लग जाएए, अपने घर का बोट, अपने मुद्दे के साथ ले जाएए, आप पांच बोट और, अपने मुद्दे क सदिक करिए, मद्दाता जागता अभियान चलाइए, सभी को प्रिरित करिए कि पांच साल बाद एक बार मुद्दे का आया है, कि अपने हकों के लिए हम अपनी अमुद्दी लगा सके, पांच साल बाद एक बार मुद्दा है, तो हम इतना ही ने रहें कि उंगली लगाने भर के काम आए उन उंगली से अगर हमारे निड़े या हमारे पच्छ मिने चीज़ें आए तो फिर हमारे बोट देने न देने का प्रिफाइदा ने इसलिए आप अधिक्तम दे और लोगों को जागरू भी करें गाउं में जाएं कारेलों में जाएं विद्यालों में जाएं और सब को प्रिफ करें कि भाई आपका लोगतंद का पर्व है लेकि उस पर्व में सिर्थ आप एक दर्सक बने ये ठीक नहीं है एक बोट देने का अधिकार दिया गया इसका मताब उसके खिलारी है और खिलारी अपनी जीत के लिए लड़ता है खेलता है आप भी अपनी ज देगी बात करेगा हम उसके साथ होंगे इसमें कोई लागलबेट नहीं और अगर भक्ती चड़ी रही तो किसको क्या मिलेगा कौन विधायक बनेगा कौन सांसक बनेगा वो नहीं पता है लिए कि आपका बगाफा NPS के उस जहरीले और भैंकर साप के मकड़जाल में फंस ज आ रहे हैं अभी जैसे जैसे अउन दिकायेगा इतना जागा हो जायेगा कि आप अपना पैसा पाजाएंगे तो आप उसी को माल लेंगे कि यहां को मिल गया तो मैं आज हाई कोट के डिसीजन को मानि नयमूति साहब का बहुत बहुत सुप्रियादा करता हूं इस देश में नयाले के पच्छ में नयाले एक उमीद की किरण होती है जब आदमी चारों तरफ से निरास होता है तो फिर एक जोग खट होती है जहां जाके खट खट की आवाद देता है कि मैलाड मेरे साथ भी नयाय हो और समय समय पर हमारी इस लोगतंत्र को नयाले ने नयाइपालिका हमारे नयायमूर्ती साहब लोगों ने एक पबल दिया है संबल दिया है एक दिसा दिया है और आज एरहाबाद हाई कोट का निरे भी उसी दिसा में एक संबल बनेगा तो आप सबसे मेरा निवेदन है कि आप अपने अभियान को आगे बढ़ाईए और आप ताकतवर हैं आ कोई प्रहनमंती बनने के लिए कोई सत्ता रूल बनने के लिए अगर लोगों के चोखर पर जा सकता है तो अपने बुढ़ापे के लिए हम क्यों नहीं जा सकते हैं सिर्फ मुख दरसक ना बनिए आपके भविष का फैंसले का वक्त आ आगया है आप मुखरता से अपने बोले गए उनको आप जबूर देखें कि कितनी महत्पूंटी पड़ी आई है अपने पच्छ में तो बुना सभी को बहुत बहुत सुक्रिया बहुत बहुत धन्वाग शुबरात्री आपका दिन मंगल मैं हुद